26 जनवरी को बसंत पंचमी पर ऐसे क्या उपाए करें कि जिन बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लगता जिनकी कंसेंट्रेशन पावर नहीं बैठती या जो एक्जाम देते हुए डर जाते हैं यानि किसी भी वज़ा से आप पढ़ाई नहीं कर पा रहें बच्चे हों बड़े हों कोई भी हो क्योंकि बसंत पंचमी जो है वो मा सरस्वती को समर्पित है और मा सरस्वती ज्यान की विद्या की देवी हैं तो सबसे पहले तो आपने अपने स्टडी टेबल के उपर मा सरस्वती की कोई भी छोटी सी मूर्ती रखनी है और उनके पास ए क्या करना है आपने नीले और काले बैक्स का इस्तिमाल नहीं करना आपके बैक का कलर ग्रीन रेड और येलो होना चाहिए क्योंकि रेड कलर जोश का है ग्रीन कलर बुद्धी का है और येलो कलर विद्या का है अब आपको उपाय क्या करना है आपको एक बढ़ का पत्ता लेना हैं उस पे पांच मिठाई के पीस रखने और दो हरी लाईची रखनी हैं आपने ये समान लेकर आपने पीपल के पेड़ के पास जाना है और अपनी विश करते हुए आपने ये समान वहां रखते हुए कहना कि जो भी आप एक्जाम देने जा रहे हैं उसमें आपको सफलता मि मात्र अगर आप ये उपाई करेंगे तो आप देखेंगे कि आप बढ़ाई में जो मन नहीं लग रहा था वो लगना शुरू हो जाएगा दूसरा बसंत पंचमी इस पार गुरुवार वाले दिन जो की बहुत अच्छा और बढ़िया संजोग बन रहा है कि आप जो भी ये उपाई हैं उस दिन करेंगे तो आप देखेंगे आपकी जीवन में आपको जैसे कहते हैं मा सरस्वती सदबुद्धी परदान करेंगी आपको सही रास्ता देंगी दूसरा उपाई आपने क्या करना है आपने कच्छा दूद लेना है एक गडवी लेनी है लोटा लेना है उसमें पानी डालना है कच्छा दूद डालना है और आपने सफेज चंदन का तिलक लेके जाना है पहले तो आपने सफेज चंदन का तिलक आपने पीपल के पेड़ पे लगाना है और साथ ही ये जल अरपित करना है कच्छे दूद वाला और जो इस जल जो तने पर डालोग कि वो जब जमीन पे आएगा उसका तिलक आपने बच्चे को लगाना है या बच्चा वो तिलक खुद ही लगाएगा मातर इतने से उपाय करने से आप देखेंगे जो भी आपके पढ़ाई में हर्डल्स आरी थी वो समाप्त हो जाएंगी दूसरा अपने बच्चों को नौर् मुह है वो नौर्थ या इस की तरफ हो बच्चे बेट पे और सोफे बैटके विलकुल नहीं पढ़ेंगे जमीन पे या स्टड़ी टेबल पर पढ़ाएं मातर इतने से उपाय कीजिए आपकी कंसेंट्रेशन जो भी पढ़ाई में दिक्कत आ रही है वो समाप्त हो जाएग सबसे पहले तो आपको लोटे से जल देना है शिवलिंग को और काले तिल शिवलिंग के उपर रखके आ जाने हैं लड़किया या लेडिस शिवलिंग को हाथ नहीं लगाती वो वर्जित होता है इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है साथ में आपको छोटे छोटे से जो म एक्साम नहीं क्रैक कर पारे वो कर पाएंगे जैश्री रादे जैगुरू जी